जम्मु कश्मीर का आतंकवादी हमला भारत की आजादी पर एक बहुत बड़ा तुष्टाहार भारत की एकता खंड़ता संभुपता को तोड़ने के लिए ये एक बहुत बड़ा प्रहार है आतंकवादी चाहे वो देश के अंदर पना लेज़े जो देश की शिमावन अंदर प्रविश कर रहे हैं बहार से आ रहे हैं एक भी आतंकवादी वो जिंदा नहीं बचना है और खास करके हाफिस सहीद और आजहर मशूर वो तो जहां पर भी हैं उनको जिंदा या मुर्दा दिलगा है या तो भारत लाना चाहिए या उनको उसामा बिल नादेन की तरब ही दफन करना चाहिए ये भारत को कदम उठाना ही पड़ेगा और पाक अधिकृत कस्मीर में जितने पादी शिवीर चाल रहे हैं पहले उनको द्वस्त करो और ये जिए हो सके तो पांका धिकृत कस्मीर का भारत में विले कर लो इसके बिना पाकिस्तान सुधरने वाला अंजी है तो है बहुत ही नादान बहुत ही मूर्ख अपरिपक्व और एक जाहिल देश की तरह आचन कर रहा है तो भारत के प्रधान मंत्री को अब एक बड़ा कदम उठाना पड़ेगा और पाकिस्तान को सबक सिखाना पड़ेगा एक्शन के द्वरा क्योंकि हमने बहुत बार कहा है कि हम शहीदों की शाहदत का बदला लेंगे जुबानी जंग तो बहुत हुदे अब जुबा कि नहीं होनी चाहिए क्योंकि यहां देश की एकता खंड़ता और संपुर्ठा की पारत के देखिए सर्जिकल स्ट्राइक से आगे बढ़कर के पाक अधिकरित कश्मीर के आतंकवादी शिवरों को द्वस्त करना पड़ेगा और पाक अधिकरित कश्मीर का भारत में अब व परमानों बम है तो इसकी दबाब में हमारे पास दस परमानों बम है और परमानों बम का मसला नहीं आई यह आखिर भारत के सांस जीरता और भारत की आजादी को बचाने का मसला है इसमें हम हर बात में यह डरते रहे कि कल को परमानों हमला हो जाएगा और लड़ाई हुई तो हजारों करोड़ पर देश को आर्थिक नुक्सान हो जाएगा जो भी नुक्सान हो अब एक बार आरपार हो जाना है